Hello guys, welcome back. आज हम बात करेंगे फिर से active voice and passive voice की, यानी कि voice change, जो आपको class10 में भी मिलेगा, 11th में भी मिलेगा एंड 12th में भी मिलेगा एग्जाम्स में। तो पिछले दो वीडियोस में मैंने आपको active और passive voice के बारे में बताया, बताया कि कैसे हम प्रेजेंट कंटिन्यूअस वाले सेंटेंसेस को चेंज करते हैं passive voice में, और कैसे हम पास्ट कंटिन्यूअस वाले सेंटेंसेस को चेंज करते हैं passive voice में। और उसके बाद मैंने आपको सिंपल प्रेजेंट वाले सेंटेंसेस को भी दिखाया था कि कैसे उन्हें हम पैसिव में चेंज करते हैं। तो आज की जो टॉपिक है इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जहां पर कई स्टूडेंट्स कंफ्यूज होकर रह जाते हैं। शायद आप में से भी कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें ये लगता है कि ये बहुत ही टफ है, ये बहुत मुश्किल है। तो आज हम बात करेंगे MODEL VERBS की, कि MODEL VERBS को हम कैसे सॉल्व करते हैं, उन्हें कैसे हम active से passive voice change करते हैं। तो ये लास्ट तक वीडियो आपको देखना है अगर आपको चीज़ें एकदम आसानी से समझनी है, सिंपल देखनी है चीज़ों, चीज़ों को। तो अब MODEL VERBS में हम देखेंगे कि क्या होता है। तो सबसे पहले आपको पता है कि MODEL VERBS क्या होते हैं। Can, could, would, should, might, must. तो ये होते हैं हमारे MODEL VERBS। फिर से बता दूं जिन्हें नहीं पता है, can, could, should, would, might, must, ये हमारे हो गए MODEL VERBS। अब इन MODEL VERBS के active sentences को हम passive कैसे करें, ये एक सबसे बड़ा सवाल है। और आप में से कुछ लोगों को लगता होगा कि ये बहुत ही ज़्यादा टफ हैं, पता नहीं कैसे बनाए जाएंगे, कैसे सॉल्व करें, इम्पॉसिबल जैसा लगता होगा कुछ लोगों को। लेकिन मैं हर वीडियो की तरह इसको इतना आसान बनाने वाला हूं आपके लिए कि आपको बहुत आसान लगने वाला है। तो लास्ट तक वीडियो को देखना है। तो अब स्टार्ट करते हैं। बहुत आसानी से समझाऊंगा आपको इस वीडियो में कि MODEL VERBS को हम active passive कैसे करते हैं, एकदम इजी। तो सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया कि MODEL VERBS हमारे क्या हैं, can, could, would, should, might, must. तो ये हो गए हमारे MODEL VERBS, can, could, would, should, might and must. तो अब इनके हम active से passive sentences को कैसे कन्वर्ट करेंगे, और फिर उसके आगे उसके एक्सेप्शंस को भी बताऊंगा कि इससे जो कॉम्प्लिकेटेड सेंटेंसेस होते हैं, इससे भी टफ सेंटेंसेस जो होते हैं वो कैसे करेंगे। वीडियो को लास्ट तक आपको देखना है। पहले आपको ये सिंपल वाला समझा दूं, फिर आपको बताता हूं कि आगे उसके एक्सेप्शंस यानी कि उससे भी टफ वाले सेंटेंसेस कैसे आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कैन को पकड़ लेते हैं, कैन का एग्जाम्पल देखते हैं। सपोज एग्जाम्पल, अ, देख सकते हैं कि हमारा active voice है, we can do this. यह हमारा सेंटेंस है कि वी कैन डू दिस. आपने देखा कि वी कैन डू दिस यानी कि हम ये कर सकते हैं। तो आपको याद होगा मैंने आपको फॉर्मेट बताया था ACTIVE PASSIVE का, सेम फॉर्मेट यहां भी फॉलो करेंगे। सबसे पहले एक, बा, एक बात आपकी क्लियर कर दूं कि जितने भी ACTIVE एंड PASSIVE voices होते हैं उसका वॉइस चेंज करने के लिए हमें सेम फॉर्मेट फॉलो करना पड़ता है जो पिछले दो वीडियोस में आप लोग ऑलरेडी देख चुके हो। फिर भी एक बार मैं ऐसे ही मुंह से बता देता हूं, लिखने की जरूरत नहीं है, आप उन वीडियोस को जाकर देख सकते हो। वैसे अभी आप समझ जाओगे, मुंह से बताता हूं आपको वर्बली कि ACTIVE का क्या होता है फॉर्मेट हमारा। सबसे पहले एक सब्जेक्ट होता है, उसके बाद एक वर्ब आता है, उसके बाद आता है ऑब्जेक्ट। अब जब हम इसे PASSIVE में कन्वर्ट करते हैं तो ACTIVE के सब्जेक्ट को हम लास्ट में ऑब्जेक्ट बना लेते हैं और ACTIVE के लास्ट वाले ऑब्जेक्ट को हम सब्जेक्ट बना लेते हैं PASSIVE के वक्त। और फिर PASSIVE में कौन सा वर्ब आता है आपको पता है, वी थ्री यूज होता है। डिपेंड करता है कि सेंटेंस का सेंटेंस कौन सी कैटेगरी का है। तो यहां भी हम सेम फॉर्मेट यूज करने वाले हैं। तो देखते हैं, यहां पर आप देख सकते हो कि वी हमारा सब्जेक्ट है और ये हमारा ऑब्जेक्ट है और बीच में हमारे पास वर्ब है। आपने देखा जो मैंने अभी आपको ऐसे वर्बल बताया वही चीज आप देख रहे हो कि सब्जेक्ट वर्ब एंड ऑब्जेक्ट। तो अब PASSIVE में जब हम इसे बदलेंगे PASSIVE, तो हम इस ACTIVE के ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना लेंगे सबसे पहले। तो दिस हमारा आया सब्जेक्ट, ये हो गया। अब यहां पर हम करेंगे कैन। अब यहां पर आपको समझना होगा कि इसका अक्सर करते क्या है कि वी कैन डू दिस मतलब हम ये कर सकते हैं, लेकिन अब इसको हिंदी में ही अगर सोचा जाए कि वी कैन डू दिस को हम हिंदी में PASSIVE में कैसे बदलेंगे कि हम ये कर सकते हैं, मतलब हम इसको ऐसे बता सकते हैं कि ये किया जा सकता है हमारे द्वारा, हमारे द्वारा ये किया जा सकता है, ऐसे सोचेंगे। तो वही हम देख रहे हैं कि ये किया जा सकता है। तो दिस कैन, अब हमें जो यहां पर फॉलो करनी है बात वो है हमारी, हम यूज करेंगे बी प्लस वी थ्री। बस ये आपको याद रखना है। MODEL VERBS में आपको ये याद रखना है कि प्रेजेंट वाले MODEL VERB सेंटेंसेस को, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, मैंने प्रेजेंट कहा, याद रखिएगा कि प्रेजेंट वाले MODEL VERBS के ACTIVE PASSIVE बदलते वक्त हमें ये फॉलो करना है, ये याद रखना है be plus V three, be plus V three. तो अब हमने देखा कि दिस कैन, अब हम ये बी लाएंगे, दिस कैन बी। अब यहां पर आप देख रहे हो कि ACTIVE में हमारा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है डू, ACTIVE में हमारा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है डू. अब इसी का हमें थर्ड फॉर्म यूज करना है। डू का थर्ड फॉर्म क्या होता है, डन।
तो यहाँ हमारा आंसर क्या निकला कि दिस कैन बी डन, यानी कि ये किया जा सकता है। अब किसके द्वारा किया जा सकता है? हमारे द्वारा, हमारे द्वारा। तो यहाँ क्या हो जाएगा? बाय अस। तो ये हमारा हो गया आंसर, एकदम सिंपल। उम्मीद है कि आपको कोई परेशानी नहीं हो समझने में। तो वी कैन डू दिस, तो this can be done by us, यानी कि ये हमारे द्वारा किया जा सकता है। ये हो गया इस एक्टिव का पैसिव सेंटेंस, जिसमें हमने ये फॉलो किया बी प्लस वी थ्री। ठीक है, अब इसी तरह हम देखेंगे इस कुड को। कैन हमने देख लिया, अब कुड देखते हैं। इसी सेंटेंस को यूँ पकड़ते हैं कि वी कुड डू दिस. तो अब पैसिव फिर से एकदम सेम फॉर्मेट में चलेंगे, आप आसानी से बना सकते हो। तो आंसर क्या निकलेगा हमारा? This could be done by us. एकदम सिंपल। अब फिर से देखते हैं, ये कुड भी हमने देख लिया, अब वुड को देखते हैं कि we would do this. We would do this मतलब हम ये करेंगे, मतलब फ्यूचर है। वी वुड डू दिस, हम ये करेंगे। तो इसको पैसिव में कैसे सोचा जाएगा कि ये हमारे द्वारा किया जाएगा। हम ये करेंगे का मतलब पैसिव में ये हमारे द्वारा किया जाएगा। तो सेम फॉर्मेट यूज करेंगे। तो पैसिव में इसका आंसर क्या निकलेगा? अभी आप खुद भी आसानी से बता सकते हो क्या होना चाहिए आंसर, कि this would be done by us. एकदम सिंपल। तो ये वुड भी हमने कवर कर लिया। अब शुड को देखते हैं एक्टिव, कि this, I am sorry, we should do this. इसका मतलब हमें ये करना चाहिए, हमें ये करना चाहिए। तो इसका पैसिव क्या बनेगा हिंदी में? ये हमारे द्वारा किया जाना चाहिए। तो फिर से पैसिव का सेम फॉर्मेट कि this should be done by us. एकदम सिंपल। तो ये शुड भी हमने कवर कर लिया। अब माइट को देखते हैं। वी might do this, मतलब हम ये कर सकते हैं, यानी कि संभावना है, प्रोबेबिलिटी है कि वी माइट डू दिस। तो अब इसका पैसिव क्या निकल जाएगा? सेम फॉर्मेट कि this Might be done by us. ये भी क्लियर हो गया हमारा माइट। अब हम must को देखते हैं। Active, we must do this. Passive क्या होगा आप जान गए, आराम से आप लिख सकते हो कि this must be done by us. तो क्या था यहाँ? कुछ भी नहीं, एकदम सिंपल। आपको ये देखने से पहले ऐसा लग रहा था कि पता नहीं ये can, could, would, should, might, must के model verbs जो हैं इनको हम ACTIVE PASSIVE कैसे करेंगे, कितना टफ होता होगा ये। कुछ नहीं है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत आसान लगा ये। यहां तक क्लियर है। अब हम देखते हैं कि आगे हमें क्या करना है। अब इससे थोड़े टफ सेंटेंसेस को देखते हैं, लेकिन बने रहिए लास्ट तक, आपको ये सेंटेंसेस बहुत ईजी लगने वाले हैं। कुछ नहीं है, it's just like making Maggi. Maggi बनाना जितना आसान करके दिखाऊंगा, राइट। तो अब हम देखेंगे कि और आगे क्या होता है। इसी सेंटेंस को हम देखेंगे कि we could do this, we could do this. अब हम यहां देखेंगे कि अगर ACTIVE सेंटेंस हमारा ऐसा हो कि we could have done this. अब आप देख सकते हो कि ये सेंटेंस आपको बिल्कुल अलग लग रहा है। तो ये आपने देखा कि ये जो हमारा एग्जाम्पल था पास्ट का, यही एग्जाम्पल हमने यहां देखा कि we could do this, यानी कि हम ये, हम ये कर सके। अब इसी के एग्जाम्पल हम देख रहे हैं कि we could have done this. आप ये दोनों सेंटेंसेस को देखो कितने अलग हैं कि we could do this और यहां we could have done this. अब यहां आपका सवाल है कि अब क्या करें। अब आप में से कुछ लोग इस वक्त सोच रहे होंगे कि पता नहीं कितना टफ है, इसका क्या करना है। कुछ नहीं, एकदम इजी। देखो क्या है आगे। यहां हमने देखा, एक चीज गौर करो, हमने यहां देखा कि यहां can, could, would, should, might, must. देखो can, could, would, should, might, must, ध्यान से समझना बहुत इजी है। इनके बाद हमेशा हमने देखा कि यहां हमने वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज किया। देखो कैन के बाद do, could के बाद do, would के बाद do, should के बाद do, might के बाद do, what, uh, must के बाद do. Passive में भी हमने देखा कि कैन के बाद बी जो है वो we one है, कुड के बाद बी we one है, वुड के बाद बी we one, should के बाद बी we one, might के बाद बी we one, must के बाद बी we one.
तो should would could might must ये जितने भी हैं, इनके बाद हमेशा हमने देखा कि हमने we one use किया। क्यों we one use किया? क्योंकि यहाँ हम प्रेजेंट या फ्यूचर की बात कर रहे थे। यहाँ हम प्रेजेंट या फ्यूचर की बात कर रहे थे। अब यहाँ पर बात हो गई है पास्ट की। क्या बात होगी है? पास्ट की। तो बस यही आपको समझना है और इससे आप आसानी से मुझे बाकी के सेंटेंसेस लिखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। अभी ये चीज़ आगे वाली कुछ दो तीन लाइंस को आपको ध्यान से समझना है। अगर वो समझ गए तो ये सारे एग्जाम्पल्स मैं यहाँ लिखूँगा नहीं, मैं मुँह से बोलूँगा और आप उसे उस, उस इसी वक्त सॉल्व करोगे। एकदम ईजी। देखो क्या है, क्या समझना है कि ये सारे या तो हम हमने प्रेजेंट या फ्यूचर में देखें, इसीलिए हमने V one V one V one use किया सब में। अब यहाँ पर आप देख रहे हो कि यहाँ पर वी थ्री यूज हुआ है। यहाँ देखो वी वन था, यहाँ वी थ्री यूज किया, वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज किया गया है वी थ्री. क्यों यूज हुआ? क्योंकि यहाँ कुड के बाद में हैव था। बात यही बात समझने वाली सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ कुड के बाद हैव था। तो याद रखना कि जितने भी MODEL VERBS देख रहे हो, can, could, would, should, might, must, इनके बाद हमेशा वी वन होता है। और इनके बाद, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इनके बाद जब भी इनके साथ हैव यूज हो, आई रिपीट, इन सारे MODEL VERBS के साथ जब भी हैव यूज हो जाए तो समझ लेना कि उसके बाद हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म आएगा। I repeat again, in modal verbs के साथ जब भी हैव यूज हो जाए तो समझ लेना कि उसके बाद वी थ्री ही आना है और वो सेंटेंस चला जाएगा पास्ट में, वो प्रेजेंट और फ्यूचर नहीं रहेगा। ठीक, फिर से बोल रहा हूं, इनके साथ जैसे हैव आए तो समझ लेना उसके बाद वी थ्री लगना है और वो सेंटेंस पास्ट में चला जाएगा, इनकी तरह प्रेजेंट और फ्यूचर नहीं रहेगा। अब आपका सवाल कि इसका पैसिव अब कैसे बनाए, तो बहुत सिंपल ट्रिक। यहाँ हमने क्या किया था, यहाँ हमने प्रेजेंट और फ्यूचर वाले सेंटेंसेस को पैसिव बनाने के लिए be plus V three use किया था। बस यहाँ हमें पास्ट वाले सेंटेंसेस को पैसिव बनाने के लिए MODEL VERBS वाले, यहाँ हमने क्या करना है, इसी चीज को हमने चेंज करके क्या कर देना है, बी की जगह यूज कर देना है बीन और उसके बाद यूज करना है वी थ्री. बस यही आपको समझना है। तो अब आप देख सकते हो कि प्रेजेंट और फ्यूचर में हमने क्या किया, बी प्लस वी थ्री, यहाँ पास्ट में हम यूज करेंगे बीन प्लस वी थ्री। बस अब इसके सॉल्व करते हैं कैसे कि we could have done this, यानी कि हम ये कर सकते थे, हम ये कर सकते थे। इसी को पैसिव हिंदी में क्या सोचेंगे कि ये हमारे द्वारा किया जा सकता था, हमारे द्वारा ये किया जा सकता था। तो कैसे होगा, देखो फॉर्मेट सेम रहेगा, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, पैसिव में object subject, object verb subject, यानी कि एक्टिव का ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बनेगा, फिर वर्ब आएगा, उसके बाद एक्टिव का जो सब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट बन जाएगा। तो सेम करेंगे कि this Could have, अब हमने ये लगा देना है, this could have been done by us. तो ये हमारा निकला आंसर कि we could have done this, यानी कि हम ये कर सकते थे। इसका आंसर निकला कि this could have been done by us, यानी कि ये हमारे द्वारा किया जा सकता था। अब मैं इन सेंटेंसेस को पढ़ूंगा और जवाब आप अभी अपने मन में सोचेंगे और उसे ट्रांसलेट करेंगे। एकदम इजी, बस ये समझना है। अब जो हमने देखा ये वी वुड डू दिस, इसी को अगर मैं यहां लाऊं तो we would have done this, यानी कि हमने ये किया होता, we would have done this. तो उसका पैसिव क्या बनाएंगे आप सोचो, क्या बनाएंगे? आंसर हो जाएगा कि this would have been done by us. अब इसी को देखते हैं, वी शुड डू दिस यहां था, अब इसको देखते हैं इधर ला करके we should have done this, तो पैसिव क्या निकलना चाहिए कि this should have been done by us. अब इसको देखते हैं, यहां था वी माइट डू दिस, यहां लाते हैं we might have done this, मतलब हमने ये किया होगा। आंसर क्या निकलेगा पैसिव कि this might have been done by us. आगे वी मस्ट डू दिस यहां था, यहां लाते हैं we must have done this, हमने ये जरूर किया होगा, तो पैसिव क्या निकल जाएगा, this must have been done by us. तो ये क्या था? MODEL VERBS बहुत मुश्किल लगते होंगे इस वीडियो से पहले आपको कि पता नहीं कैसे इसके पैसिव बनते हैं, वॉइस चेंज क्या करेंगे, क्या है। एकदम सिंपल आपने देखा, एकदम इजी सब कुछ। अगर पसंद आया तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे शेयर करें ताकि जितने भी स्टूडेंट्स हैं, ज़्यादा स्टूडेंट्स तक ये इजी कॉन्सेप्ट पहुंच पाए और उन्हें भी आसानी से चीज़ें सीखने का मौका मिले। और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you very much. अगले वीडियो में फिर से आऊँगा कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ों के साथ। Stay tuned.